Hello students, welcome to Mind Nurture, मैं हो Krishna, कैसे हैं आप सब लोग, मास, बढ़िया, तो दो लोग स्टार्ट करते हैं आज हम लोग फार्मकलोजी का चैप्टर नमबर 6 का लेक्चर नमबर 3 जिसके अंदर लोग पढ़ेंगे anti-platelet agents, अब उमीद कर रहा हूँ, platelet क्या होते हैं बहुत अच्छे जानते होगे, और किस तरीके से हमारे blood clotting में role play करता है, ये बात भी अच्छे जानते होगे बूल गए हो अगर, तो फिर वापस से तुम्हें human endovia physiology पर जाना पड़ेगा, उसका चैप्टर नमबर 5 खुलना पड़ेगा, जहां पर हमने conclusion के बारे में सारी बाते कर रखी है ठीक है, तो simple सी बात क्या है बता दूँना, platelets के होता है, blood clotting में helproots करता है, cause cut pit जाता, तो वहाँ पर जाके platelets से cut different sound. आप उसे चिपकते हैं, और जो जगए होती हो, तो उसो be уж बंद करने की कोशिस करते हैं, तो simple सी बात क्या है on Tee Pletelet drugs, तो anti-platelet क्या करेंगे, this is clotting को प्रूवेंट प्लेटिट ढमरे ब्लोगने तो जब इसे गाएगा यहाँ पर आगए अपस में चिपगने से रोगते हैं। decrease your body's ability to form blood clot क्योंकि आप अपर से चिपकने नहीं देगा तो इससे क्या होगा बॉडिक ना क्लॉट मारा नहीं बनेगा इस मेडिकेस और यूज तु टू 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 जजकी हो टूट्स ए यूज काम करने के ट्रीट अलग था है काम करने का प्लेट ले अपर इसलिए ऐसी लिए ऐसी अच्छ होग आ i okay इसका सब्सक्राइब होता जीसको बहुत हैं अगर गलती को चो चोट लग जाए तो फिर क्या होता है उसकी बिलीटिंग बहुत देर अधे क्लासी को एख करें थोड़ा से नेमिंग है इसकी ठीक है ना निमिंग क्या है प्लेट्लेट्स में जहां जहां पर जैसे की थ्रॉम्बग्जन संथेसिस इनिबीटर जो कि प्लेटलेट ने ए प्लेटर है फ्लेटलेट्स को किसी तरहिके तरीका जा रहा है उसको उसके काम करने से रोका जा रहा है ठीक है थ्रॉंब्लोग्जन की घडी किया जा रहा है यह यहां से फॉर्मकोलोजिकल एक्सेस समझ में आएंगी तो तीन के रिए एस्प्रीन की डाइप यहां पे टिक्लोपीडी या क्लोपीडोज्रियोल बहुत जादे समाल होता है यहां पे अबिक्सियम है या एप्टी फीबा डाइट ठीक है कोई भी हमने याद कर सकते हैं चार के रिए चारों का एक ड्रग हम लोग याद रख लेंगा तो देखो यहां से समझ में आएंगी जो चीजें क्लासिफिकेशन डाइट समझ में नहीं आई है एस्प्रीन क्लासि आपसर चिपकने से रोकता है और ब्लट क्लॉट के फॉरृमिजन होने से रोकता है तिक्लोपीडी यह राव पीडियर फोर्मिंगेशन होने से रोकता है अपने टिक्लोपीडीन ठीक है ना टिक्लोपीडीन क्या काम करते हैं यह यह कहले कि P2Y2 receptor वाले क्या काम करेंगे तो टिक्लोपीड एक्ट बाइंडिंग ऑफ ADP to platelet receptor जिसे P2Y2 receptor पाए जाता प्लेट्स के उपर उसके उपर ADP को चिपकने से रोकेगा ठीक है एंड ट्रिग्रिंग ऑफ दा इंट्रसेलूलर पाफ़ेड एट लीड टू एक्टिवेशन ऑफ दा Glycoprotein 2nd B and 2nd A complex जब यह इसके उपर नहीं चिपक पाएगा जिसकी वैसे ट्रिगर होता है है क्या एक ऐसा रास्ता जिसकी वैसे Glycoprotein 2nd B और 3rd A बनना स्टार्ट होता है ठीक है ना विच कॉसे चेंज इन शेप प्लेटलेट्स एंड डियर एग्रिकेशन जिसकी वैसे प्लेटलेट की शेप में चेंजेस आते हैं और उनका सिपकना स्टार्ट होता है तो कही ना क जाए कहीं ना कहीं सारी चीजे प्लेटलेट से जुड़ी हुई है प्लेटलेट के फंक्सिन से जुड़ी हुई है अलग अलग जगह पर काम करती तो उसी हिसाब जो जहां काम करता थ्रॉम्बैक्जेन यह साइकलिक एमपी यह पीट्यू वाइट रिसेप्टर और यह फाइब्रिनोजेन ठीक है फाइब्रिनोजेन जिसको हम लोग क्या बोलते है वह विलब्रेंट फेक्टर भी कहते हैं अधर एड़ाइसी मॉलेकूल टू ग्लाइक प्रोटीन शेकेंड बी एंड थर्ड एक यह क्या करता है फाइब यह तुमको थोड़ा सा क्या है कि यह क्य प्लेटले तब जाकर के पूरा क्लॉड बनता है तो अल्टिमेटली क्या होगा यह फाइब्रिनोजेन को इसके उपर आकर चिपक नहीं नहीं देगा कौन अबेक्सी में यह क्या करता है इनिविट करता है प्लेटले लेगरेशन को बाइब प्रेवेंटिंग दा बाइंड फाइब्रोजेन और अधर एडेशिम मॉलेक्यूल तो जीपी सेकंड बिया थाड़े इस स्टेप में क्या होता है सेकंड थाड़े बनेगा ठीक है ना लिखा होगा डैटली टू एक्टिवेशन ऑफ दा ग्लाइगोपोटीन सेकंड भी और थाड़े कुछ स्टेप के बाद हर स्टेप में दवाई का अपना अलग काम है तो उसके हिसाब से थ्रॉम्बेक्जन सिंतेसि यह थ्रॉम्बेक्जन को सिंतेसिस नहीं होने देगा यह साइक्लिक एमपी को इनहांस करेगा पी टू वाइट रिसेप्टर को ब्लॉक करेगा यह जी पी सेकंड भी और थाड़ का एंटागोनेस्ट है उसको उल्ट काम करेगा ठीक है जो यह काम करते हैं क्लाइगर प्रोटिन सेकंड भी और थाड़े उसको काम करने नहीं देगा ठीक है डोस अपनी में में याद रख लेंगे एस्प्रीन की डाइप अन्यों क्लोपी डोज रोल और यहां पर इसकी डो क्रोनिक इस्टेबल एंजाइना अनिस्टेबल एंजाइना कॉर्णरी स्टेंटिंग पढ़ती है तो इन सब जगाओं पर हम लोगों को इसकी डाव एंटी प्लेटलेट्स जो होती है दवाईयों की जरूत पढ़ती है इंडिक बात करें तो अगें हाइपर संस्टिवीटी प्रेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटलेटले हर एक चीज़ को वापस आपस पूरा पूरा बताना पॉसिबल नहीं है तो मैं उम्मीद करता हूं जो चीज जहां फस जाती है मालों विटामिन के वाला जो अमने लास्ट लेक्चर में भी सिखा था तो तुरंथ यहां पॉस करना और पीछे जाना है यही स्ट्राइजी जो जो बच्चा अपनाएगा ठीक है जो बाते पुरानी आती जा रही है और उसमें अगर फस रहे हो तो तुरंट जा करके उसको पीछे देखना है और अपना किलियर करना है कि हां क्या चीज़ भूल गया और क्या चीज़ हमें याद रखनी है ठीक है तो अगेन यह था हमारा चोटू सा चैप लेक्चर और यह खतम हुए आता बहुत जल्दी से बहुत ज्यादा गुश्था नहीं इसके था में लिए क्लासिफिकेशन था इसकी टफ नहीं थी ठीक है इम्पॉर्टेंट छोटू सा चैप्टर रहे इंपॉर्टेंट है यह यह लेक्चर इमपॉर्ट अल्दा वेस्ट